एजन्सीज हैं, उनको एक टूल की तरह, एक आजार की तरह, हत्यार की तरह इस्तिमाल किया जा रहा है, कोई भी विपक्ष का नेता, कोई भी विपक्ष का, कोई लीडर, अगर बीजेपी के जुलम जबर के खिलाब बोलता है, तो उसके घर पे एडी आती है, उसके घर पे सीबिय आती है, इनकम टेक्स आती है, और यह अन्डेकलियर्ड एमरिजेंसी की तरह देश की हलात हो गए हैं, यह बात, आज मैं इसलिए कह रहा हूँ कि यही बात आडवानी जी ने कहीं थी, कि अन्डेकलियर्ड एमरिजेंसी वाले हलात हो जाएंगे, तो आज हलात होई हैं, गुवर्नर जहां इनकी सरकार नहीं है, वहाँ गुवर्नर के जरीए, राज्यपलों के जरीए तंग किया जा रहा है, मैं भी उसका पीड़ेत हो एक हूँ, केरला के मुख्यमंत्री अभी जंतर मंतर पर आके गए, तमिल्ला डूप के मुख्यमंत्री अपने गुवर्नर से तंग है, उनका गुवर्नर भाषिनी नहीं पढ़ता उनका लिखा हुआ, विधान सावा में जो पढ़ना होता है बजट सेशन में, ममता दीदी को हर रोज तंग किया जा रहा है, हिमान सुरेन को गिर्फतार कर लिया, दिल्ली में अर्विंग केजिवाल साब को जब भी कोई काम करते हैं, अलजी टांग अडाता बीच में, सुप्रीम कोर्ड के जरी ये सरकार चलानी पड़ रही है, हम भी सुप्रीम कोर्ड में पहुंचे हुए, सुप्रीम कोर्ड में जाना पड़ा गोवर्नर के खिलाब के खिलाब के बजट शेशन नहीं होने दे रहे हैं, सुप्रीम कोर्ड में, स्टालें जी सुप्रीम कोर्ड में, केरला के मुख्य मंत्री सुप्रीम कोर्ड में, अर्विन केजरिवाल जी हर बात पर सुप्रीम कोर्ड में जाना पड़ रहा था, सुप्रीम कोर्ड के पांच जीरो के पेंच ने कहा सर्वसिस जो हैं, वो अर्विन केजरिवाल जी के पास सरकार के पास रहने चाहिए। सुप्रीम कोट का पांच जीरो का फैसला नहीं माना. उसी दिन उसी दिन organiz जारी करके कहते नहीं, अर्विन केजरिवाल को काम नहीं करने देंगे हम. क्या हस्पताल बनाने वाला आज आज दिल्ली में हस्पताल बनाने वाला जिसने पूरे देश में हेल्थ करंटी लेके आई पैरसीटा मोल की छोटे सी टेबलेट से लेके 40-50 लाग जो टेस्ट है फ्री हैं आप लोग भी जाते होंगे आपके रिष्टिदार रप भगवान ना करें कोई इसी बिमारी हो हास्टाल बनाने वाला जेल के अंदर इस ते अंदर जैने दिल्ली में स्कूल बनाने वाला जिसने लाखों बच्चे गरीबों के बच्चे नीट MBBS IIT में जाने योग कर दिये मनीशी सोदिया जेल के अंदर है राज्यसवा में मोदी जी के खिलाप उठके बोलने वाला संजे सिंग अंदर है जिसने लाखों बच्चे गरीबों के बच्चे नीट MBBS IIT में जाने योग कर दिये मनीशी सोदिया जेल के अंदर है राज्यसवा में मोदी जी के खिलाप उठके बोलने वाला संजे सिंग अंदर है अभी अर्विन केजरिवास साब को ले गए मतलब मुझे समझ नहीं आती के देश में लोकतंतर है कहां है तीवी पतरकार कोई अगर एसी रपोटिंग कर दे पतरकार को पकड़ के लेके जाते हैं कोई यूट्यूबर के बारे में कोई यूट्यूबर कोई बोल दे कुछ उसके लिए कनून लेके आए यह आपका कॉंटेंट जो है यह बढ़का हूँ है हेट स्पीच माना जाएगा इसको अबसे ज़्यादा हेट स्पीच कौन देता है देश में सबसे ज़्यादा हेट स्पीच बीजे भीवल देते हैं गोली मारो यह तबाईले के ठीकों के चलेगे क्या यह काम नहीं करने चाहिए हमें वह आमाधी क्लीन को बंद करने के लिए नैशनल हेल्ट मिशन का पैसा रोक रखा है यह ना बनाओ जी फिर 26 जनबरी की परेड में पंजाब की जहांकी नहीं हुई क्यों जी आजादी में 80% योगदम सा हमारे बजर्गों का हमारे पुर्खों ने कुर्बानियां दी और 15 अगस्त और 26 जनबरी आप पंजाब के बिना मना लोगे कैसे मना लोगे आवडेर यूँ आर वो घोते कौन है शीद भगस सिंग की जहाकी को जिसमें शीद भगस सिंग करतार सिंग सराबबा लाला लाजबत रहे मदला डिंगरा जलया वाली बाग का कांट जिसमें वो थे जहाकी में उनको रिजयट करने वाले जी एकौन होते हैं यह बढ़े हो जिन्होंने देश लेके दिया अब उनी के खिलाब कर रहे हैं मुझे तो यह शक है अगर इनका बस चले तो यह राष्ट्रिय गीत जानगान मन से पंजाब का नाम निकाल देंगे अगर इनका बस चले तो इतनी नफरत करते हैं यह पंजाब को और पंजाब वो है जो पूरे देश का पेट भी पालता है 532 किलोमेटर हमारा बॉर्डर है पाकिस्तान के साथ हमारे बेटे आज कारगल से लेके पंजाब के लड़के खड़े हैं सीना तान के कोई भी दुश्मन की तरफ से कोई गोली आती है सब सब से पहले पंजाबियों का सीना है तो यह इतना है हमे भी नेता इस एलेक्शन में चुनाप परचार ना कर पाए यह एलेक्शन शीनना चाहते हैं तीन दिन पहले रशिया में क्या हुआ हुआ अठासी प्रसेंट बोट पूतिन कि 2030 तक आगे 40 तक भी जाएगा और 12 प्रसेंट है वो खराब होई वोट है उनके खिलाब नहीं हो डाल सकता कोई तो यह भी तो पूतिन की रास्ते पर चल रहे हैं फिर यह डिक्टेटर्शिप है आपक रात को आठ बजे आजाओ गर नौ तक सर्च करते रहो उसके बाद ले जाओ फिर देखते हैं बाद में रिमांड मांगेंगे यह करेंगे वो करेंगे एक देशवक्त बंदा है वो अगर पैसे कमाने होते हैं आई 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 आरेस ओफीसार अरविन के जिरिवाल कमिशनर इंकम टेक्स का उनकी पतनी भी आई कि इंडियन रेवन सर्विस पैसे कमाने होते तो अपनी अच्छीबम नौकरी को छोड़ते हैं तो इनको यह ही लगता रहता है का हमारी तरह सारे ही निखो साधू को सभी लोग साधूब लगते हैं चौर को सब जोर लगते हैं इनके एल्यार क्रोड का क्या हूआ आठ यार क्रोड के असपास जब ही एलेक्टर बॉर्ण निकले हैं, कहते हैं वो तो चंदा है, अज़ा अगर कोई अच्छे काम करें, कहते हैं नहीं तरह धंदा है, अभी मैं परवार से मिलके आया हूं, बेटा और बेटी हैं, आगे के एक्जाम देने हैं उन्होंने, किसे म मिलने जाना है, कोई किताब में इस से लिए, उनको बाहर नी निकलने दे रहे, रिष्टेदारों के फोन आ रहे हैं, ये पुलिस से परमीशन लेनी पड़ रही है, कि सर प्लीज इनको बेज दो अंदर, ने जी दो बंदों कोई बेजेंगे, ये चार है, खद है, बच्चो का क्या कसूर है जी, उनकी पत्नी का क्या कसूर है जी, तो ये सब, कोई इनका किसी, मुझे ये बता दीजिए, किस की मानते हैं ये, सुब्रीम कोड की मानते हैं, नहीं मानते हैं, इलेक्शन कमिशन की मानते हैं, नहीं मानते हैं, सीब्याई की मानते हैं, नहीं मानते हैं, म निंदनिया है, आमादी पार्टी, अब छोटी पार्टी नहीं है, दस साल में राष्ट्रिय पार्टी बन गई, दस साल में दो राज्यों में हमारी सरकारे हैं, दस हमारे राजिसभा के मेंबर हैं, एक हमारा लोकसभा के मेंबर है, पांच एमले हमारे गुजलात में हैं, दो एमले हमारे गोवा में हैं, मद्धिपरित्मी सिंग्रॉली में हमारी मेर है, और चंडीगड का मेर हमारा है, और वो तो पता होगा न, चंडीगड का मेर कैसे ब कैमरे लगे हुए थे, कैसे गिन रहा था, ऐसे बोट देखके, जब सुप्रीम कोड गए, तो जस्साब ने कहा, कि दिखा ये कहा है बोट ये, वो आठ के आठ्थो बोट उन्होंने वैलेड करार दिये, और पहली बर हुआ है, जुडिशन हिस्ट्री में, कि कोई मेर का नाम स करें जारी कर दिया कि ये मेर होगा, तो अगर 36, 36 बोट में से 8 खराब कर दिये, मतलब अल्मोस्ट 25 परसेंट, मुझे इस बात का, कोई हैरानी जा खुशी महीं है, कि हमारा मेर बन गया, मुझे इस बात की बहुत चिंता है, कि 36 बोट में से 8 खराब कर दिये, अभी 4 जून उनको बानने में करोर बोर्ट गिले जाएंगे, उनमें क्या करेंगे ये, बोर्ट कहीं डलता है, जाता कहीं और है, जीतता कोई और है, ये उन्होंने एलेक्शन को ऐसे समझ रखा है, जैसे बस अब हमारा ही काम है, हम कहते रहे, पिछली बार भी अर्विंग केज़िवाल ज और बाबा साब का, डॉक्टर भीमरा उमेद कर जी का सभिधान बचाना है, अभी जो देश में चल रहा है, पूरी दुनिया देख रही है उसको, सबको पता है, लेकिन ऐसे, ऐसे, किसी परोसी, जा किसी बदेशी राष्टरपती से कलवा लेना, कि यू आर दा मोस्ट प्र जामस प्राइम मिनिश्टर ऑफ दा वर्ड और अभी जानों की समस्या थी, हरयाना के बडर पर रोक लिया, पत्रकारों ने मुझ से पूछा, मैंने का जी, उनको दिल्ली को आते हैं किसान, मैंने का जीत के आएंगे वो देश का राज करने के लिए, तो वहीं पर आएगा स तो यह किसान ने करते हैं, तो यह पापा यूकर नौर रशिया का युद्र कवादिया मोधी जी ने, अच्छा, आप उनके युद्र कवा सकते हो, अपने किसानों से बात नी करते हैं, 200 किल मेटर, कमाल है, हद है, यह डेमोक्रसी नहीं है, मैं आपके जरीए, आपके टीवी के में करोडों लोगों को कहना चाहता हूं, आम आदमी पार्टी जो है, वो चटान की तरह अर्विंद केजरिवाल जी के साथ खड़ी है, अर्विंद केजरिवाल को तो गिर्फतार कर लोगे, उसकी सोच को कैसे गिर्फतार करोगे, अर्विंद केजरिवाल एक व्यक्ति नहीं है, अर्विंद केजरिवाल एक सोच है, हम चटान की तरह, मैं भी अपना काम चोड़ के आया उनके लिए, उन्होंने जब दिया नहीं होता पूरी देश को के अच्छी राजनिती करने के लिए मुझ मैं आटेस्ता, फेमस आटेस्ता, मुझे क्या जरूरती, मुझे भी गालियां देते रहते हैं, बीजे भी बॉले गालियां देते हैं, मतलब असल में क्या है, इनको दुखिस बात का है, कि आम घरों से बेटे-बेटियां जीत कर हमारी कुरसियों पर क्यों बैठ गए, यह पार्टी को पर बड़ा संकट है, कोई संकट नहीं है, पार्टी को, हम वो पत्ते नहीं, जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे, आधियों को कह दो, अपनी अउकात में रहें, तो पार्टी कुछ नहीं, वह पार्टी और मजबूत हो के निकलेगी, मैं आपको कह रहा हूँ क कि अरविंद केजरीवाल एक व्यक्तिनी एक सोच है, इतल दस सालों में देश में करोडों केजरीवाल पैदा हो चुके हैं, उनको कहा कहा कर सार करोगे, सारे बढ़ाएंगे हम मिलके, पंजाब में आमादमी पार्टी स्टूट जाएगी, यूनिट अलग हो जाएगा, दि जहां पर जीततें नई भाहाँ खरीद लेते हैं, जहां पर एलेक्शन से नही जीतते हैं भाहाँ गोफरीशिरन करवालो, सुबा चार बज़े गववशहन को जगा लो का बहुत उथ करवा, एक बहुत पर आ, तो ट्रम्प ने में सलाह नहीं माँगी होगी तर्म्प आँ यह उत्र दलवा लेते हैं कि एक वर तू उतले बाकी बाद में हमेशा जी को भेज देंगे वाँ ठीक कर लें हुए जब किसी की मानती नहीं है जा तो पांच जीरो का फैसर ही नहीं नहीं है सब्सक्राइब करेंगे इसलिए हमें कोई डार नहीं है जितल जी कोट भैसला करेगी कि कितना रिमार देना है कि केजरी वाल क्या क्या का असल में बीजेपी को खतम करने में वो खैरोपी वही है बीजेपी को डरी वही है कि यार केजरी वाल गरा गया ना यह हमें इससे डर है उनको कॉंगर से क्या डर उनको बाकी पार्टियों कि पतने इतने बड़ी बड़ी फैले बना के रखी हुई है जूठी सच्ची बना के रखी है एक ही पार्टी है जिससे बीजेपी को डर लगता है आम आदिव पार्टी क्योंकि इतना तेजी से जा रही है आगे तो इनको लगता है यार जहां भी जाते हैं तो अभी पंजाब में देख लेंगे पंजाब में हमने का तीरा तीरा इंडिया लाइंस के बड़े लीडर की मीटिंग है अर्विंद केजवेल के गिरफतारी को चिनते हैं कि पहले हिंतारी के गिरफतारी हुई अब अर्विंद केजवाल की हो लोगतंतर को बचाने का है केद्रिवाल साब के जो पतनी है उन्होंने कोई पहली बार नहीं ऐसा देखा राम लीला ग्राउंड से पार्टी निकली कितने दन अंचन चलते रहे जेल में भी पहले जाते रहे तो यह ऐसी बात नहीं है कि परवार में कोई शिकन नहीं है हां लेकिन आम आदमी पार्टी को जो यह कह रहे हैं कि डीरेल कर देंगे परचार नहीं करने देंगे यह इनकी गलत भेमी है क्योंकि परचार में तो हम दुगना तिगना जो जोश है उसके साथ जाएंगे और हमारे सब अभी मैं जाओंगा अपना गुपाल राय जी से इंडिया आलाइंस के कौन से नेता दिल्ली आ सकते हैं मीटिंग करनी हैं पीसी करनी हैं जो भी हम करेंगे लेकिन हम इस कितरा है हमारा आलाइंस जो है वो बिल्कुल मजबूत है आलाइंस के पूरे सातियों ने विरोध भी किया है और आने वाले दिनों में और ज्यादा हम election commission को भी लिखेंगे कि एक national party के national convener को आप पकड़ के आप उस समय जब परचार करने जा रहा है तो ये क्या democracy हो गई आपने शिब शेहना तोड़ दी आपने आपने शर्दपवार की party तोड़ दी ठीक है आपने जो चाहते हो कि इसको तोड़ दो इसको इसका चौचनाव चिन चीन लो इसका ये चीन चीना चप्टी जादा देर नी चलती मैं इतना जूठ चल रहा है देश में मैंने पार्लीमेंट में भी कहा था ये क्या कर रहे हैं ये देश को तोड़ने की बाते कर रहे हैं ये देश के टुकड़े पैसल में टुकड़े टुकड़े गैंग यह हैं जो देश को तोड़ने की बाते कर रहे हैं मैंने पार्लिमेर में बोला था कि लंबे सफर को मीलों में मत बांटिये कौम को कभीलों में मत बांटिये एक भैता दरिया है मेरा भारत देश इसको नदियों और जीलों में मत बांटिये हम आरी पार्टी जो है वो बहुत जोश में है जगा जगा पे आज पूरे देश में विरोध भी किया है और अर्विन केजरिवाल इस संकट के समय से बड़े नेता बनके उबर के आएंगे और लोगों को आज पता चल गया कि कैसे ये धमनकारी नीती है जो इनकी बीजेपी की है कि लोग तंत्रक में अगर हम नहीं जीते जो जीत गया उसको दबा लो ये चलेगा पता किया मैं पहले भी जाता रहूं ऐसी कोई बात नहीं है मेरे लिए को नई बात नहीं अर्विन जी मेरे बहुत मेरे बड़े भाई हैं वो बहुत यकीन करते हैं और जाएंगे जहां भी मुझे हमें मौका मिलेगा हां अने वाले दिलों में बुझेराथ भी जाओंगा अर्ज बैकिनिया सफेता की थे हैं है दो अब 117 में से दो हैं बांदमे वालों को सवाल पूछ रहे हो आप कि पाजबा कहते हैं यह होगा यह ख्याली पलवां उनके यह आमादी पार्टी के जो हमारे MLA है वो विकाव नहीं है विकाव कीमत उसकी लगती है जो मंडी में हो हमारा जो MLA है हमारे जो पार्टी के कि अब्धाय को ने ओहु एसी जनु निंदा कररें ने जिस त्रीके दर लके रसकार पर उनने सेलिब्रेट भी किता है चीनु के एक पास रहूल गंदी तो नाड़ खड़न दी गल कर रहे है पर पंजाब कॉंग्रस ने लीडर सेलिब्रेट कर रहे हैं ने तरह पंजाब करें कुछस तप हमेपा रहे है wij तो थांगी w मा श्वाद कर रहे है तो हुत्स Cand